Student, today we talk about the chapter is Matter Around Us Pure. Uh, matter के बारे में हमने प्रीवियस क्लास में ही हमने पढ़ लिया था मैटर की कैरेक्टरिस्टिक के बारे में। Matter is made up of tiny particle और पार्टिकल की कैरेक्टरिस्टिक देखा जाए तो पार्टिकल जो होता है वो मूव करते हैं, ठीक है। बाय डिफ्यूजन प्रॉपर्टीज और ब्राउनियन मोशन के बेसिस पे हमने ये देखा था कि मैटर के जो पार्टिकल होते हैं वो मूव करते हैं या उनके पास मूवमेंट कैरेक्टरिस्टिक पाई जाती है। अब हमें इस चैप्टर में ये पढ़ना है कि मैटर जो हमारे अराउंड है वो प्योर फॉर्म में है कि नहीं है, क्योंकि मैटर जो होते हैं हमारे अराउंड कुछ प्योर होते हैं और कुछ प्योर नहीं होते। मैटर जो है वो दो पार्ट में क्लासिफाई किए गए हैं। किस बेस पे क्लासिफाई किए गए हैं? दो पार्ट पे, प्योरिटी के बेस पे, one mixture and second one आपका प्योर सबस्टेंस। तो अब हम प्योर सबस्टेंस के बारे में देखेंगे। प्योर सबस्टेंस क्या होते हैं? A pure substance is one which is made up of only one kind of atom या मॉलिक्यूल। प्योर सबस्टेंस ऐसे सबस्टेंस होते हैं कि जो एक ही काइंड, एक ही तरह के पार्टिकल से मिलके बने होते हैं, एक ही तरह के पार्टिकल से, उसमें कोई अदर पार्टिकल या अदर सबस्टेंस उसमें मिक्स नहीं होता है, ठीक है। या आप ऐसे कह सकते हैं कि ऐसे सबस्टेंस की जो एक ही तरह के सबस्टेंस से मिलके बने होते हैं या एक ही तरह के पार्टिकल से मिलके बने होते हैं, बट उसमें कोई दूसरा सबस्टेंस उसमें मिक्स नहीं होता है, तो ऐसे सबस्टेंस को हम प्योर सबस्टेंस कहते हैं। ये भी देखा जाता है कि प्योर सबस्टेंस में जो प्रेजेंट जो पार्टिकल्स होते हैं, जो एक ही तरह के पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, उनकी जो केमिकल नेचर होता है वो क्या होता है, सेम होता है। उनका केमिकल नेचर क्या होता है, सेम होता है। और ये जो पार्टिकल्स होते हैं या तो ये एटम की तरह हो सकते हैं या क्या हो सकते हैं, मॉलिक्यूल की तरह हो सकते हैं। तो प्योर सबस्टेंस अब क्लियर हो गया है कि ऐसे सबस्टेंस जो एक ही तरह के पार्टिकल या सबस्टेंस से मिलके बने होते हैं, उसमें कोई अदर सबस्टेंस या पार्टिकल मिक्स नहीं होता। और ये पार्टिकल जो होते हैं या एज ए एटम हो सकते हैं या मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, ठीक। और ये जो पार्टिकल्स होते हैं, मतलब कि प्योर सबस्टेंस में प्रेजेंट जो पार्टिकल्स होते हैं, उनका जो केमिकल नेचर होता है वो सेम होता है। नेक्स्ट टॉपिक है मिक्सचर। अब मिक्सचर देखें, मिक्सचर जो है ये, अ, मैटर का वह फॉर्म है कि जो मैटर प्योर नहीं होता है। अब इसमें मिक्सचर में ये दो या दो से अधिक प्योर सबस्टेंसेस को क्या करते हैं? कंटेन करते हैं। मिक्सचर क्या है? मिक्सचर में दो या दो से अधिक सबस्टांसेस को ये क्या करते हैं? कंटेन करते हैं। अब जैसे प्योर सबस्टेंस प्योर सबस्टेंस में एक ही सबस्टेंस होगा बट मिक्सचर में आपके दो या दो से अधिक सबस्टेंस मिक्स होंगे तो वो प्योर फॉर्म में नहीं रह गया। और ये जो दो या दो से अधिक सबस्टांस जो उसमें मिक्स होते हैं, ये किसी भी रेशियो में मिक्स हो सकते हैं। ये नहीं कि इनका रेशियो जो हो वो क्या हो, फिक्स रेशियो में हो या वो फिक्स अमाउंट में ही मिक्सड हो, नहीं, ऐसा नहीं है। अमाउंट उनका ज़्यादा कम हो सकता है। तो ऐसे सबस्टांस को हम क्या कहते हैं? मिक्सचर कहते हैं। मिक्सचर जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, homogeneous mixture और हेट्रो। होमो का मतलब अगर कहीं भी आप अगर देखते हैं होमो, तो होमो का मतलब होता है सेम, ठीक है। और हेट्रो का मतलब अगर कहीं भी आप देख देखेंगे हेट्रो साइंस में, तो हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट, डिफरेंट, ठीक है। होमो का मतलब सेम, हेट्रो का मतलब डिफरेंट। तो अब आपको क्लियर हो चुका होगा। अब हम in which the substances are completely mixed together indistinguishable from one another. मेरा जो डिफिनेशन हमने लिखा था homogeneous का वो गलत हो चुका था, तो ये डिफिनेशन है in which substances completely mixed together indistinguishable from one another. Homogeneous mixture में जो सबस्टांसेस मिक्स्ड होते हैं वो कंप्लीटली एक दूसरे में मिक्स्ड हो जाते हैं और ये इनडिस्टिंग्विशेबल होते हैं कि मीन्स वो सबस्टांसेस दिखाई नहीं देते। फॉर एग्जाम्पल आप शुगर ले लें और वाटर ले लें, ठीक है। शुगर को वाटर में अगर आप मिक्स कर देते हैं तो आप देखेंगे एक शीशे के ग्लास में, आप शीशे के ग्लास में वाटर ले लीजिए, इसमें शुगर को मिक्स कर दीजिए। कुछ टाइम के बाद देखेंगे कि शुगर के पार्टिकल जो है वो वाटर में पूरी तरह से डिजॉल्व हो चुके हैं। अब आपको शुगर के पार्टिकल दिखाई नहीं दे रहे हैं, मीन्स कि ये शुगर जो था वो वाटर में पूरी तरह से या कंप्लीटली तरीके से क्या हो गया, उसमें मिक्स हो गया और वो हमें सेपरेट नहीं दिखाई दे रहा, हमें पता नहीं चल रहा है कि उसमें शुगर है। पर जब हम उस सोल्यूशन का टेस्ट करेंगे तो हमें टेस्ट मीठा लगेगा, तब हम, हम उस टेस्ट से ये पता कर सकते हैं कि हाँ उसमें शुगर मिक्स्ड है। बट बट ऐसे जब आप देखेंगे तो वहां पे आपको सोल्यूशन में शुगर के पार्टिकल आपको दिखाई नहीं देंगे। ऐसे ही नेक्स्ट एग्जांपल, अगर आप अल्कोहल, अल्कोहल को आप वाटर में मिक्स कर दीजिए, आपको अल्कोहल वाटर से सेपरेट होते हुए दिखाई नहीं देगा। तो अल्कोहल वाटर का जो सोल्यूशन होगा वो भी homogeneous होगा। homogeneous का मतलब अब आप समझ गए होंगे कि homogeneous में, homogeneous एक ऐसा mixture है कि उसमें जो सबस्टांसेस मिक्स्ड होते हैं वो कंप्लीटली मिक्स्ड हो जाते हैं और वो हमें सबस्टांसेस उस mixture में सेपरेट हमें दिखाई नहीं देते हैं। तो वेरियस एग्जाम्पल आपके homogeneous के प्रेजेंट हैं। आप शुगर सोल्यूशन का एग्जाम्पल कह सकते हैं, आप सॉल्ट वाटर का कह सकते हैं सोल्यूशन है। अल्कोहल और वाटर का जो आपका सोल्यूशन है वो भी आपका क्या है? homogeneous. अब हम बात करते हैं, अगर heterogeneous की बात करते हैं तो इसका अपोजिट है heterogeneous. हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट। heterogeneous mixture में जो भी सब्सटेंसेस मिक्स्ड होते हैं वो कंप्लीटली एक दूसरे में मिक्स नहीं होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं सैंड और वाटर की, आप बालू ले लीजिए और उसे एक ग्लास वाटर में, एक ग्लास उसमें वाटर में आप मिक्स कर दीजिए, आप बालू को सैंड को मिक्स कर दीजिए, तो आप देखेंगे कि सैंड जो है वो वाटर में हमें सेपरेट होते हुए दिखाई दे रहा है। आपको वाटर भी दिखाई देगा और आपको सैंड भी दिखाई देगा, मीन्स कि आपको वाटर भी दिखाई देगा और बालू भी दिखाई देगा, दोनों आपको सेपरेट होते हुए दिखाई देंगे। बट इन केस शुगर और वाटर में शुगर आपको वाटर से सेपरेट होते हुए दिखाई नहीं दे रहा था। तो ये एग्जाम्पल हो गया homogeneous का। और यहाँ पे क्या है एग्जाम्पल, ये क्या दिखा रहा है, ये किसका एग्जाम्पल है, ये heterogeneous का है। मीन्स कि heterogeneous जो mixture होते हैं उसमें प्रेजेंट जो सबस्टांस होते हैं वो एक दूसरे से हमें सेपरेट होते हुए दिखाई देते हैं, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि वो कंप्लीटली एक दूसरे में क्या होते हैं, मिक्स्ड नहीं होते हैं। In which the substances remain separate and one substance is spread throughout the other substances as small particle, droplet या bubbles, या वो सेपरेट होते हुए दिखाई देंगे या बबल्स के फॉर्म में या पार्टिकल्स के फॉर्म में या ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में, जैसे कि गन पाउडर हो गया, ग्लास, कोल, सॉयल हो गया। ये एग्जाम्पल जो है ये आपके heterogeneous mixture के हैं। अब हम बात करते हैं प्योर सबस्टेंसेस। तो देखिए प्योर सबस्टेंसेस के बारे में तो हमने देख लिया। प्योर सबस्टेंसेस भी दो तरह के होते हैं, element होते हैं और कंपाउंड्स होते हैं। element क्या है? element जो है ये इन्हें हम स्प्लिट नहीं कर सकते, मीन्स इनसे इन्हें हम और, अ, स्मॉल पार्टिकल्स में जैसे कि ब्रेक नहीं कर सकते, ठीक है। element को हम ब्रेक नहीं कर सकते एक सिंपल सबस्टेंस में, ठीक है। और element जो होते हैं ये एक ही तरह के पार्टिकल से मिलके बने होते हैं और उस पार्टिकल को हम क्या कहते हैं, एटम। जैसे कि ऑक्सीजन जो है वो element है, तो ऑक्सीजन जो element बना है वो एक ही तरह के पार्टिकल से मिलके बना होगा, मीन्स कि वो पार्टिकल क्या होंगे, oxygen, oxygen, oxygen. Iron element है तो आयरन element जो बना होगा वो आयरन, आयरन, आयरन पार्टिकल से ही मिलके बना होगा। हाइड्रोजन अगर हम बात करते हैं तो हाइड्रोजन जो है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन पार्टिकल से ही मिलके बना होगा, ठीक है। उसमें कोई दूसरा पार्टिकल नहीं होगा, वो एक ही तरह के पार्टिकल होंगे। अगर हाइड्रोजन element है तो हाइड्रोजन element में जो पार्टिकल्स होंगे वो हाइड्रोजन पार्टिकल ही होंगे, ऑक्सीजन पार्टिकल नहीं हो सकते। तो अगर उसमें ऑक्सीजन पार्टिकल आ गया तो फिर वो element नहीं हो सकता।
ठीक है? तो ये चीज आपकी क्लियर हो जानी चाहिए। Element क्या है? It can not be split into two simpler, मतलब element को हम दो से अधिक सिंपलर सबस्टेंस में ब्रेक नहीं कर सकते और element जो होते हैं वो एक ही तरह के पार्टिकल से मिलकर के बने होते हैं, फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन या हाइड्रोजन। अब हम बात करते हैं element की काइंड की, तो element जो होते हैं वो फोर काइंड्स के होते हैं, first of metal, non metal, metalloids और नोबल गैसेज। और अगर देखें तो हमारे, अ, अभी तक हमें 118 element जो है वो नोन है। इसमें से कुछ नेचर में पाए जाने वाले मीन्स की 118 एलिमेंट्स में 92 element जो है वो नेचर में पाए जाते और बाकी जो आपके रिमेन एलिमेंट्स हैं वो लेबोरेटरी में बनाए गए हैं। तो टोटल element की जो संख्या अभी तक खोजी गई है वो 118 element खोजी गई है, जिसमें 92 element जो हमारे नेचर में पाए गए हैं। ठीक है, और element जो होते हैं वो चार तरह के होते हैं, metal, non metal, metalloids, noble gas. Next lecture में हम इनके बारे में डिटेल देखेंगे और इनकी प्रॉपर्टीज के बारे में हम देखेंगे। अब हम बात करते हैं प्योर सबस्टेंस की कैरेक्टरिस्टिक के बारे में। कंपाउंड पार्ट जो है, कंपाउंड टॉपिक नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कशन करेंगे। कंपाउंड, प्योर सबस्टेंस की प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। प्योर सबस्टेंस की जो प्रॉपर्टीज होती है वो homogeneous होती है और डिफिनिट सेटअप, मतलब कि प्योर सबस्टेंसेस में जो पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं अगर उनके प्रॉपर्टीज की बात करें तो वो डिफिनिट होती है। इसी तरह बॉइलिंग पॉइंट इनका मेल्टिंग पॉइंट भी जो होता है वो डिफिनिट होता है। इनका जो कंपोजिशन होता है मीन्स कि प्योर सबस्टेंस जो कह सकते हैं कंपोजिशन जो होता है, जो मिक्स्ड होते हैं, इन्हें फिजिकल मेथड के द्वारा हम सेपरेट नहीं कर सकते, ठीक है। बट mixture को हम फिजिकल मेथड के द्वारा हम सेपरेट कर सकते हैं, बट हम प्योर सबस्टेंसेस को फिजिकल मेथड के द्वारा सेपरेट नहीं कर सकते। तो आज का लेक्चर इतना ही है, और अगर कोई दिक्कत होगा किसी टॉपिक में, अगर प्रॉब्लम होगी तो ग्रुप में मैसेज कर दीजिएगा मुझे कि इस टॉपिक में दिक्कत है।